बसपा के प्रदेश प्रभारी शमसुद्दीन राइन हमारे साथ मौजूद हैं, से बात करते हैं इस बार बसपा किस तरह का प्रदर्शन करने जा रही है Uttarakhand में। प्रभारी जी, क्या कहेंगे, इस बार बसपा किस तरह से देख रहे हैं?
इस बार परिवर्तन की लहर है। भारतीय जनता पार्टी को, कांग्रेस को Uttarakhand की जनता ने देख लिया है। दोनों सरकारें, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी की जनता की नज़र में खरी नहीं उतरी है। और जो मौजूदा सरकार आज अब तो नोटिफिकेशन जारी हो गया है, जिनके नेतृत्व में चुनाव हो रहा है, आज मौजूदा सरकार भारतीय जनता पार्टी तो अपने मुख्यमंत्री जितने भी बदले गए उनको अपने मुख्यमंत्री पे ही भरोसा नहीं था। सारे किस तरीके से माहौल भारतीय जनता पार्टी की सरकार में पूरे Uttarakhand का बना रहा और कांग्रेस बैठ के तमाशा देखती रही। सही मायने में जब कांग्रेस सरकार चलाती है तो भारतीय जनता पार्टी तमाशा देखती, जनता को, जनता परेशान होती है। इसी प्रकार भारतीय जनता पार्टी सरकार चला रही है तो कांग्रेस ने पूरे पाँच साल तमाशा बनकर देखा और Uttarakhand लुटता रहा और कांग्रेस देखती रही। अब मन जनता ने मूड बना लिया है कि इस बार ना कांग्रेस ना भारतीय जनता पार्टी, इस बार बहुजन समाज पार्टी की Uttarakhand में सरकार बनने जा रही है। मैं आपको भी मुबारकबाद देता हूँ।
जिस तरीके से चुनाव प्रचार पर रोक लगी हुई है, इकतीस तारीख तक का टाइम बढ़ा दिया गया है, क्या देख रहे हैं? कुछ सभी प्रत्याशियों को और सभी पार्टियों को नया देखने को मिल रहा है घर घर जाकर, क्योंकि पहले जो है काफ़ी भीड़ हो जाती थी, रैलियां करते थे, लोगों को सही तरीके से समझा नहीं पाते थे। इस बार कुछ नया देखने को मिल रहा है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस, हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी का जन्मदिन पंद्रह जनवरी को मनाया जाता था। उसमें हमारे कार्यकर्ताओं को जोश आता था और अपने नेता का हर्ष और उल्लास के साथ जन्मदिन मनाते थे। लेकिन इस बार चुनाव की गाइडलाइन को देखते हुए आज ये कंडीशन रही कि चुनाव को देखते हुए कि आज हम अपने नेता का जन्मदिन घरों में मनाने के लिए मजबूर कर दिया गया है। और अब मैं ये देख रहा हूँ कि अब और कार्यकर्ताओं के अंदर जोश आ गया है कि तुम बहुजन समाज पार्टी को कितना पीछे करोगे, जितना पीछे करोगे उतना ही आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा लेगी।
कोरोना की गाइडलाइन के अनुसार पाँच आदमियों की परमिशन है road to road, door to door प्रचार करने की। आज कैराना में कुछ नया देखने को मिला, देश के गृह मंत्री अमित शाह जो है वहाँ पर पहुँचे और भारी भरकम भीड़ उनके साथ थी, क्या कहेंगे?
देखिए, मैं ये कहता हूँ कि सही मायने में कोरोना की गाइडलाइन को हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी ने स्पष्ट हम लोगों को संदेश दिया है कि ये महामारी के दौर में अपनी जनता को, अपने वर्कर को, अपने आप पे सुरक्षित रखो, खुद भी सुरक्षित रहो। लेकिन देश के गृह मंत्री जी जनता को यहाँ एक महामारी में खुद ढलने का काम कर रहे हैं। मैं इस चीज़ की घोर निंदा करता हूँ और इनको हमेशा कोरोना की गाइडलाइन को मानना चाहिए, क्योंकि देश के होम मिनिस्टर ही अगर कोरोना की गाइडलाइन को नहीं मानेंगे तो फिर नीचे संदेश क्या देंगे।
यदि 2012 की तरह स्थिति परिस्थितियाँ बनी Uttarakhand में और बसपा किंग मेकर की भूमिका निभाए तो किसके साथ जाना पसंद करेंगे?
इस बार कोई किंग मेकर की भूमिका नहीं, इस बार बहुजन भारत बहुजन समाज पार्टी खुद सरकार बनाने जा रही है।
आखिरी सवाल, लोग कह रहे हैं कि बहन जी जो है बीजेपी के खिलाफ कुछ भी नहीं बोल पा रही, क्यों? सीबीआई का डर है बोल।
फिर आप लोग सुनते नहीं हैं, आप उठा के देख लो जितने भी बहन जी के स्टेटमेंट हैं, यहाँ तक आरएसएस के खिलाफ स्पष्ट दावा देश के अंदर आरएसएस के खिलाफ देश में पहली ऐसी आयरन लेडी जिनको खिताब मिला है, बहन कुमारी मायावती जी ने सबसे पहले कहा मुंह में राम बगल में छुरी वाला काम आरएसएस मुसलमानों के साथ कह रही है। जिस तरीके से यहाँ कहती है ये भी हमारे डीएनए में है, हमारा इनका खून अलग है, तो फिर उनके साथ भेदभाव क्यों करती है।
आखिरी सवाल, पश्चिमी uttar pradesh की राजनीति में आप सक्रिय हैं, प्रभारी भी हैं वहाँ के, इमरान मसूद के बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, ये उनका विषय है, ना हमारी पार्टी का कोई विषय है, ना हमने लिया था, ना हमने उनके साथ कोई किया।
क्या BSP में वो आ सकते हैं?
देखिए, लोकतंत्र हो या राजनीतिक पार्टी हो, ये इसमें लंबे समय दोस्त और दुश्मन कोई होते नहीं हैं। अभी ऐसा कोई विचार नहीं है, क्योंकि अभी चुनाव का बहुत संजीदगी से बहुत समय करीब है। जिसको अपने अपने जहाँ जहाँ जाना था वो चला गया, किसको क्या मिला किसको क्या ना मिला, हमें किसी के ऊपर ना सोचना जाए तो बेहतर होगा।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ Uttarakhand के प्रदेश प्रभारी बसपा शमसुद्दीन राइन साहब, जिनका साफ तौर से कहना है कि इस बार BSP जो है Uttarakhand में सरकार बनाने जा रही है। अपने सहयोगी विनोद चौधरी के साथ मैं Mohammad Azeem, news world India, Haridwar.